हेलो फ्रेंड्स यार कैसे आप सब लोग उमीद करता हूं बहुत ही अच्छे हूंगे तो चलिए आज मैं आप लोग के लिए कुछ बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो लेके आना हूं मैं बहुत एक्साइटेड हूं इस वीडियो को बनाने के लिए वीडियो को अंतक दे यहाँ पर जो स्मार्टफोन लॉंच हो रखे हैं उन सब स्मार्टफोनों की बारे में बात करूंगा तो यार वीडियो को बिल्कुल भी इसकी मत करिएगा और देखिए नीचे पर आपको एक चीज दिख जाएगी आप उसको दिख रहा होगा आपको स्क्रीन में उसको दबाय के क्योंकि उसमें जादू सा होता है रैट से ग्रेवी हो जाता है और बगल में जो घंटी है उसको भी दबाजी का एक ही बार दबा दिख जाएगी हाँ वो नॉटिफिकेशन का बैल आइकन भी दबा दीजिए जिससे की मेरी लेटेस्ट नॉटिफिकेशन आपको time to time मिलती रहे तो तो यार सबसे पहले मैं आप बात कर आता हूँ आप लोग्से किस चीच के बार में हाँ यहां पर बात करूंगा आप से रीयल मी 2 के बारे में जो यार बेसिकली पर्सु ही लांच हुआ है फिलेप कार्ट के उपर आप उसको देख सकते हैं वो लॉंच हुआ है अगर आपको नहीं पता है तो आप जाके मेरी एक वीडियो मैंने बनाई है रियल मीटू के बारे में आप उस वीडियो को जाके देख लीजिए जिसमें मैंने उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं पूर वीडियो थोड़ी सी लैंदी हो सकती है तो प्लीज थोड़ा सा ध्याल आके देख लिजीगा बिल्कुल इसकी मत करिएगा तो यहां पर रियल मीटू के बारे में मैं बात करने वाला हूं आप से देखिए रियल मीटू स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है ऐस डायक्ली एक ऑन-डामोहमेंट्ट्पो यहां पर रियल मीटू के बारे में हम बात कर रहे थे रियल मीटू स्मार्टफ़न बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है हम कह सकते हैं यह आप कहेंगे कि रियल नीवन नहीं है थोड़े बहुत अब बारेंड अब आत्राइं अपको यह आपको नहीं मिलती है लेकिन बैटरी बहुत बड़ी मिलती है 4300 एमेज की जो आपका दो दिन तो यहां तक आपका टेकी जाएगी अगर आप पबजी नहीं खेलते है इस प्रेगन का 450 प्रोसेजर दे रखा है और यहां पर आपको जीप्यू भी मिल जाता है 506 जो खुद यहां पर Qualcomm Snapdragon यहां पर डिजाइन करता है उसका नाम है Qualcomm Adreno 506 यहां पर चिप्यू उस्तमाल किया गया है नौच भी मिल जाती है पीछे की तरफ आपको एक अच्छा कासा 8-2 पिसल का कैमरा मिल जाता है सेलफी लेने के लिए अब मैं आप इसको सीधे कंपेर करूंगा Realme 1 क के साथ देखिए मैं सीधे सीधे एक बात बोलूंगा अगर आपको पर्फॉर्मेंस चाहिए तो आप जाहिए Realme 1 के पास अगर आपको लुक एंड डिजाइन चाहिए तो आप जाहिए यहां पर Realme 2 के साथ हाँ Realme 2 में एक नया अपड़ेट और किया है Fingerprint sensor भी देख दिया ह है चिस्से कि यहां पर हमको Realme 1 में देखने के लिए नहीं मिला था दोनों की प्राइज मैं कह सकता हूं दोनों की प्राइज सेम रखिया यहां पर कंपनी ने बहुत ही अच्छा काम किया पर यहां पर स्नैपड्रेगन का 450 नहीं यूज करना चाहिए था मेडिया डेक का P60 यूज किया था भाई वह बहुत ही मिड रेंज मैंने आपको बोला सब्सक्राइज अलग है मिड रेंज अलग है वह यहां पर मिड रेंज के बतलब एक दब फाड़ परफॉमेंस देता है आप कह सकते ह के लाबर की यहां पर अपको यहां पर मैं रिकमेंड करूँगा रिलमीवन अगर आपको परफॉमेस चाहिए लुक में डिजाइन चेहिए तो रियलुक के पास आप जा सकते हैं यह फॉन मिलते हैं आपको 10,000 के अंदर के मैं यहांपर अगस्ट-क मन्न में लॉँए न इ Alzheimer चार्जिंग दे रखी है, आप कह सकते हैं, यहां पे इसमें वूप चार्जिंग दे रखी है, आप कह सकते हैं वीवो उपो और वनप्लस फिक है यह एक ही कमपणी मनाती है BKL ELEKTORYNICS इसके सब ब्रैंड है आप कह सकते हैं जो उसके बच्चे है जो पैरेंट है वो है आपका BKL ELEKTORYNICS जो बच्चे है आपका और वीवो तो यहां पर उपो ने वूप चार्जिंग नि एक वाटर ड्रॉप वाली नौच भी मिल जाती है नौच बिल्कुल अलग करी हुई है बैसिकली यह सब नौच का जमाना तो आया था एसेंशियल फॉन से आप नहीं कह सकते कि एपल नहीं यहां पर नौच निकाली थी पर यहां पर कुछ इसमें थोड़ी से हाइप बनानी थ अच्छे फॉन है 20,000 के अंदर को को फॉन आ जाता है और का प्ले आ जाता है लेकिन इनने यह 23,000 के अंदर लॉंच किया है क्योंकि 23,000 एक वाटर ड्रॉप नौच के साथ मेरे को पसंद नहीं आया और यहां यहां पर आपको अच्छे खासे कैमरे भी मिल जाते हैं ठीक थ आपको फिर भी अपनी चहरे को चमकाना है और इसकी डिजाइन लुक्स और डिजाइन देखना है लुक्स और बहुत ही इच्छा है यह रिसा नहीं है यह खराब है पोको फॉन की तरह पॉली कार्बून दे दिया है तो आपको समाजी आ रहा होगा जादा ही नहीं चले कोई बात नहीं इसके शोड़ते हैं अब यार बात करते हैं हम इसके बाद वाले फॉन में यह 23,000 का फॉन था मैं उप्पो की स्रीज कवर कर रहा था तो इसको भी मैंने कवर कर दिया आप बात करते हैं यहां पर जो 15-16,000 का फॉन है कौन सा है आप जानी चुके होंगे नोक्या का 6.1 प्लस यह भी बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है यार यह इसने रैद्मी नोट 5 प्रो को और आसूस का मैक्स प्रो एम यही फोन था ना 28GB के साथ उस वैरियंट को भी किल कर दिया है आपके किसने इसने यह कौन सा फॉन था मैं तो भूली गया अच्छा यह फॉन था मैं किसकी वात कहां नोक्या का 6.1 प्लस तो इसने अच्छी से केल कर दिया है स्नाइब द्रगन का 636 प्रोसेसर यूज किया गया है ठीक है और इसमें आपको नौज भी मिल जाती है बैटरी 3080 mh की यहां पर बैटरी भी इस्तेमाल की गई है 4GB 64GB यहां पर वैरियंट आपको मिल जाएंगे पीछे फिंगर पिन सेंसरी मिल जाएगा 5.8 इंचेस की यहां पर डिस्पले भी है बहुत अच्छा स्मार्टफोन है इसको भी एक बार आपसे देख लीजेगा अगर आपको फॉन पसंद आता है बिसिकली मेरे को इसमें सब अगले फोन ने हम जम करते हैं उसका नाम है ऑनर का प्ले भाई शाओमी के पोको फोन आने से पहले इसमें मार्केट में सभी डिवाइस को किल कर दिया था बिल्कुल एक तरीकी से होता है ना चाकू घूप दिया था बिल्कुल सारे ब्रैंड्स यहां पे खतम हो गए थे हाला कि यहां पर शाओमी ने अपना लॉंच गिया था अच्छा नहीं लगा अब बात करते हैं ऑनर की प्ले में भाई इसकी पर्फॉर्मेंस एक डम ला जवाब किरिन का खुद का बनाया हुआ हुआवे का 970 यहां पर प्रोसेसर यूज किया गया था जो कि यहां पर आपको बहुत ही अच्छी प्रोसेसर यहां पर उसकी तागत यार आप कह नहीं सकते हैं कह सकते हैं Snapdragon 835 और 845 इसके मिड में इसके बीच में वेरियंट करता है अब यह नहीं कहेंगे Snapdragon 845 के बराबर था और Snapdragon 835 से आप कह सकते हैं अच्छा ही था अब बात करते हैं इसमें यहां पर GPU इनका माली का जाएगा आपको यहां पर optimization की update आएगी या इसकी GPU Turbo की update आजाएगी अगर आप जो भी नए नए latest phone Huawei के Honor के use करते हैं चाहे साथ Honor का 9 Lite हो सकता है या Honor का 7X हो सकता है और इससे बड़े बड़े जो phone है Honor के उसमें भी यहां पर साथ यह update पहुचाने की कोसिस करें GPU Turbo की और हाँ यहां पर आपको पीछे की तरफ 16 प्लाइश टू मिल जाता है और फ्रंट की तरफ भी यहां पर आपको बहुत ही अच्छा camera मिल सकता है जिसकर कि आप अपनी selfie ले सकते हैं और यहां पर AI यहां पर भर भी पड़ी है AI मतलब आप कह सकते हैं अगर आप मेरी फोटो ले रहे हैं अगर आप इस फोटो में बहुत ही अच्छी मतलब वह जो camera है उस पीछे background को देखके आपको देखके फोटो को इस तरीक से customize कर देगा कि आपको फोटो अच्छी ही लगनी है और यहां पर AI इस तरी किसे बनाई गई है आप अगर डेली यूजर से उसको देखेंगे डेली यूजर से अपना यूजर करेंगे तो उस तरीके से अपने आप आपकी हैबिट को देखके अपने आपको उस चीज में ढाल लेगा मतलब आप Instagram के बार Facebook के बार Instagram कोलते हैं तो वह उसको उतना ही जल् इस्टोरेज में आपको 4GB RAM 6GB RAM आपके बारेन मिल जाएगा 64GB की आप इंटरने स्टोरेज भी लेकिन यार सबसे अच्छी बात यहां पर यह करी गई है यहां पर आपको यह यूफस 2.1 की टेक्णोजी इस्तमाल में करी गई है इसके बारे भी आगे बात करूँगा नेक्स एसा तक तक इसने यहां पर मार्केट में किल करा था सब इस smart phone को अब यहां पर बात कर लेता हूं आपसे Xiaomi के POCO phone के बारे में ख्यार दो मिका जो POCO phone है बहुत अच्छा phone आप कोई यहां पर कमी नहीं है उस smartphone में पर यहां पर यहां पर बैक पैनल बहुत ही मतलब ऐसा दे दिया है मतलब कुछ कहा नहीं सकते है पॉली कार्मोनेट का आपे बैक पैनल दे दिया है जिसको अगर डिजाइन लुक्स और डिजाइन चाहिए तो अनर के प्ले के साथ जा सकता है वरना आप शाओमी का फोको फोन भी ले लीजिए क्योंकि बीसे जार एकिस जार के अंजर वह फोन आपको मिल जाता है इसनेब्रेगन 845 यूज किया गया है जो इसनेब्रेगन खुद का प्रोस्टर है और यहां पर यहां पर आपको जीप्यू भी मिल जाएगा उसमें इसनेब्रेगन का 540 अब बात करते हैं इसके रैम वेरियंट के इसमें 6GB और 8GB वारियंट मिल जाएगा 6GB चौश जीबी और यहां पर अब मैं बात कर लेता हूं इसमें आपको एक नई टेकनोजी मिलती है लिक्विड टेकनोजी और यहां पर शाओमी वालों ने खुद का अपना MIUI 9 9.6 जो भी उनका चल रहा है वो यहां पर इस्तमाल किया गया है बहुत अच्छा फोन है बाई कोई कमी नहीं ह यार कुछ कहा नहीं सकते है शाओमी वालों तरह ने क्या कर दिया है फोन अच्छा है अगर आपको लेना है पर्फॉर्मेंस के लिए बहुत तगड़ा फोन है बहुत तगड़ा अगर लुक्सें डिजाइन देखने हैं तो आप मत लीजिए ठीक है कैमरा में आपको 12 प्लस अच्छा फोन है अच्छा फोन है पर यार प्राइसिंग उसकी फोड़ीजी कम करते तो अच्छा रहता क्योंकि यहां पर आपको 19,000 के अंदर आपको मिल जाते हैं और का प्ले तो यहां तीन हजार रुपे तो खर्च करी सकता है नए स्मार्पोन के लिए जो आपको बैट को MI A2 में तो यहार मैं रिकमेंट करूंगा अगर आपको कैमरे के लिए चाहिए तो MI A2 दीजिए परफोमेंस चाहिए तो अनर का प्ले लिजिए पस यार आपको यहां पर कंपेर करना है कौन सा फोन यहां पर आपके लिए बैस्ट है सबका प्राइस 20,000 से अंदर है और ज दीचे देखिए आपको एक अच्छा सा लाल खलर का चमकता हुआ एक बटन दिखेगा उसको दबा दीजिएगा और उसके बगल में जो नॉटिफिकेशन का बैल आइकन भी उसको भी दबा दीजिए जिससे की मेरी लेटेस नॉटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलती र